तो 10 नमबर एकदम फ्री में आप सभी लोग यहां से क्लियर कर लीजे एकदम फ्री में आपको बिलकुल बिना किसी मेहनत की 10 नमबर क्लियर करा दिये जाएंगे क्लास 12 इंग्लिश में ट्रांसलेशन ऐसा टॉपिक होता है जिसमें आप सभी लोग बहुत परसान होते हैं तो देखिए पहला वाला तो मैं एकदम सरल जान भूच कर लाया हूँ उसके बाद जो है इसमें थोड़े से बैरियेशन डाले जाएंगे और अगर आप ये सारे ट्रांसलेशन शीख कर जाते हैं ये मान के चलिए कि आपको यूपी बोड में जो है क्लास 12 में इंग्लिश में इससे बाहर ट्रांसलेशन बिलकुल नहीं देगा ठीक तो देखें क्या लिखाए यूपी बोड इग्जाम 2024 क्लास 12 ट्रांसलेशन कैसे करें इंग्लिश में ठीक ध्यान दिजे एक हिंदी में ऐसे आपको दिया जाएगा जैसे यहाँ पर क्या दिया है आप हम स्वतंत्र हैं हम अपने भाग के स्वामी हैं हमारी सरकार है और अपना संविधान किन्तु हमारे सामने अनेक समस्या हैं हमें उन्हें सुल्जाना है ठीक इस तरह का है अब मान के चले जब भी कोई ट्रांसलेशन आप लोग करिए यह मान के चले कि आपको उसमें कुछ नहीं आता अब हम स्वतंत्र हैं स्वतंत्र है यानि free हम यानि we अब यानि now है यानि are तो we are free now या now पहले भी लिख सकते ना आगे पिछे कहीं भी लिखे कोई लिख कर नहीं now we are free या we are free now हम अपने भाग के स्वामी हैं तो हम we हैं पहले लिखोगे आर क्या हैं स्वामी तो the master we are the master हम स्वामी हैं आप अपने भाग आवर ओन फेत यानि लिखा है we are the master up our own faith यानि हम अपने भाग के स्वामी है आगे लिखा है हमारी सरकार है we have our government हमारी सरकार मतलम इससे पहले अंग्रेजयों की सरकार रुआ करती थी तो हमारी सरकार है we have our government और अपना सम्विधान and our constitution constitution ठीक we have our government and our constitution ठीक तो हमारी चरकार है और अपना सम्विधान किन्तु हमारे सामने but we have मतलब अनेक समस्या हैं हमारे सामने अनेक समस्या हैं but we have many problems in front of us but we have many problems in front of us हमें उने सुलजाना है we have to solve उने मतलब हल करना है we have to solve them यानि उने सुलजाना है तो आई होब की पहला वाला पहरा जो दिया है हिंदी में उसका translation आपको बहुताई गजब तरीके से समझ में आया दूसरा पहरा ध्यान से देखते हैं थे पहले हम इसका हिंदी दिखाएंगे फिर आपको अंग्रेजी दिखाएंगे ताकि ही समझ में आप देखें लिखा क्या है मेरे पास एक कुता है तो कितना सरल है मेरे पास मतलब I have एक माने अ डॉग माने कुटा तो I have a dog तो दिक लिखось क्या है? I have a dog ठीक उसका नाम डाइमइंड है तो क्या लिखोगे? His name is diamond कितना सरल है तो मेरे पास एक कुटा एक उसका नाम डाइमइंड है His name is diamond ठीक वह बहुत और है तो he is very वह बहुत तेज दोड़ता है तो he मतलब he ओगया दोड़ता है यानि वह दोड़ता है बहुत तेज यानि very fast he runs very fast he runs very fast आग लिका है जब वो मुझे देखता है जब वो मुझे देखता है वो पूछ लाने लगता है जब वो मुझे देखता है तो पूछ हिलाने लगता है तो ध्यान दीजे When he sees me, when he sees me यानि जब वो मुझे देखता है He begins यानि वो शुरू कर देता है To wagging यानि हिलाना His tail अपनी पूछ जब मुझे वो देखता है तो वो पूछ हिलाने लगता है यानी पूछलाना शुरू कर देता है तो ये जो है दूसरे पैरा का यह पूरा आपका ट्रंसलेशन यहापर हमने समझा दिया अब तीसरा पैरा ध्यान से देखिए क्या लिखा है बसंत रित जो है आ गई है कौन सी रित आ गई है बसंत रित आ गई है तो भए या आ गई है पहुच गई है तो हम क्या लिखेंगे, the spring has arrived, यानि बसंत नितो जो है आ गई है, आगे लिखा है, march औप्रेल के महीने में बसंत आता है, यानि the spring comes in the month of March, मतलब किसमें आता है, march और अप्रेल के महीने में, देखिए यहां बहुत सुहाना मौसम है तो हम क्या लिखेंगे दिस इस बेरी प्लीजंट सीजन फिर से देखिए बसंदरी तो आ गई है तो दाइश प्रिंग सीजन है एज अराइब्ड मार्च और मार्च और अप्रेल के महीने में बसंद आता है तो यानि हमें आप लिखें का राजा कहलाता है तो आई होब कि आपको पूरा बात समझ में आए थैंक्यू सो मज़ जैहें फनिमात्रम